हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज की वीडियो में हम लोग दस मोस्ट इंपॉर्टेंट reasoning के क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि मोस्ट रिपीटेड टॉपिक है। इन टॉपिक से आपको हर एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को ही मिलते हैं और टी सी एस का फेवरेट टॉपिक जो है उसको हम सेलेक्ट करके यहाँ पे आप लोगों के लिए लेके आए हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ट्राई करें क्वेश्चंस को सबसे पहले खुद सॉल्व करने का, और लास्ट में अपना स्कोर भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कितना क्वेश्चन आप लोगों का सही हो रहा है। ठीक है, पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्रिकेट का संबंध जिस प्रकार पिच से है उसी प्रकार किसका संबंध किससे है, यानी कि दो दो क्वेश्चन मार्क आपको यहाँ पे दिया गया है। तो क्वेश्चन खुद से ट्राई करें, यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ। ऑप्शन क्या क्या है, नौका, बंदरगाह, कुश्ती, ट्रैक। तो कुश्ती कहाँ पे होती है, ट्रैक पे नहीं होती भाई। मुक्केबाजी रिंग में होती है। ठीक है, तो मुक्केबाजी कहाँ पे, मुक्केबाजी का गेम कहाँ होता है, रिंग पे होता है। तो यानी कि इसका सही एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, मुक्केबाजी रिंग। जिसी प्रकार क्या है, क्रिकेट क्या है, पिच पे खेला जाता है, उसी प्रकार मुक्केबाजी कहाँ होती है, रिंग में होती है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे अब आ जाते हैं। स्टार का संबंध जिस प्रकार टी एस आर ए से है उसी प्रकार रोज का संबंध किससे है। ठीक है, देख लेते हैं कैसे जो है क्या लॉजिक इसमें लगाया जाता है। आप लोग खुद से क्वेश्चंस को ट्राई करिए वीडियो को पॉज करके। ठीक है, एस टी ए आर, ठीक है, इसको क्या लिखा जा रहा है, टी एस आर ए, और किसका संबंध पूछा जा रहा है, आर ओ एस ई। ठीक है, रोज़ का संबंध किससे होगा। तो अगर हम लॉजिक देखें तो दूसरे वाले को पहले पे कर दिया, पहले वाले को दूसरे पे कर दिया। ठीक है, अब यहाँ देखिए आर जो है चौथे नंबर पे तो इसको तीसरे नंबर पे कर दिया, और ए जो है तीसरे नंबर पे है तो इसको चौथे नंबर पे कर दिया। सेम लॉजिक इसमें भी आप लगाएंगे, आर कहाँ जाएगा, दूसरे नंबर पे, ओ कहाँ आएगा, पहले नंबर पे। ठीक है, इसी प्रकार ई कहाँ पे आएगा, तीसरे नंबर पे, यहाँ पे ई आ जाएगा, और एस कहाँ जाएगा, ये चौथे नंबर पे जाएगा, ओ आर ई एस। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन आपका क्या होगा, ओ आर ई और एस। तो ओ आर ई एस किस ऑप्शन में है, ऑप्शन दो में है। ठीक है, तो देखिए ई जो दो ऑप्शन दो है ये आपका एकदम पूरा हंड्रेड परसेंट सही आंसर होने वाला है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन। यहाँ पे देखिए नंबर एनालॉजी से आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है। नाइन का संबंध जिस प्रकार एट से है उसी प्रकार सोलह का संबंध किससे है, यहाँ क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आपको बतानी है इस क्वेश्चन में। तो सबसे पहले लोग क्या लॉजिक ट्राई करेंगे, नाइन में से माइनस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। इसी तरीके से अगर सिक्सटीन में से माइनस वन करेंगे तो क्या आपका आंसर आएगा, ये पंद्रह आएगा। ठीक है, सिक्सटीन में से वन जाएगा तो फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन कोई भी ऑप्शन में आपके नहीं है, फिफ्टीन कोई ऑप्शन में नहीं है, यानी कि ये लॉजिक आपका फेल हो गया। अब नेक्स्ट एक लॉजिक हम यहाँ पे देखेंगे। अगर हम ध्यान से देखें तो ये क्या है, स्क्वायर है, ये क्यूब है, ये क्या है, स्क्वायर है। तो ये किसका स्क्वायर है, तीन का स्क्वायर है, ठीक है। इसका संबंध किससे है, तो ये दो के क्यूब से है। इसी प्रकार यहाँ पे ये सोलह लिखा है तो किसका स्क्वायर है ये, तो चार का स्क्वायर है। अब नेक्स्ट क्या होगा, यहाँ पे देखिए तीन है, एक कम कर दिए दो, इसका क्यूब। यहाँ पे चार है तो एक कम कर देंगे तीन और इसका क्यूब कर देंगे तो क्या हो जाएगा, तीन त्रिक नौ त्रिक सत्ताईस, ठीक है। सही जवाब क्या होगा आपका, सत्ताईस होगा, यानी कि ऑप्शन फोर में आपको सत्ताईस दिया गया। तो लॉजिक आपको सिंपली एडिशनल सब्ट्रैक्शन, उसके बाद गुणा ट्राई करना है, उसके बाद स्क्वायर क्यूब, ठीक है। यही चार पांच लॉजिक हैं। आप जो जितना जल्दी आपके दिमाग में ये लॉजिक जो है रन करेगा उतनी जल्दी आप Reasoning के क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए नाक का संबंध जिस प्रकार चेहरा से है, इक्वेशन में देखिए नाक का संबंध किससे, चेहरे से जिस प्रकार है उसी प्रकार क्या है उंगली का संबंध किससे होगा, ठीक है। तो नाक क्या है हमारा, नाक चेहरे का एक हिस्सा है, ठीक है। उसी प्रकार उंगली जो हमारी होती है ये क्या है, हथेली का एक हिस्सा होती है, ठीक है। हथेली में हमारी उंगली होती है तो ये हथेली का हिस्सा हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा, हथेली का इंटीग्रल पार्ट है जो है उंगली। उसी प्रकार जिस प्रकार चेहरे का इंटीग्रल पार्ट क्या है, नाक, ठीक है। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, हथेली। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लेटर एनालॉजी का ये भी है, विषम की पहचान करना है आपको। तो इस टाइप का अगर लेटर एनालॉजी का आपको क्वेश्चन दिखे तो सबसे पहले आपको जोड़ या घटा ट्राई करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन में देखेंगे कि किस कितना जोड़ा गया कितना घटाया गया। तो एच से जे तक जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्लस दो, जे से के तक जाने के लिए प्लस एक, के से एल तक जाने के लिए भी प्लस एक करना पड़ेगा, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम देखें यहाँ पे पी से आर में जाने के लिए प्लस टू, are से एस तक जाने के लिए प्लस वन, एस से टी तक जाने के लिए भी प्लस वन किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे एम से एल जा रहा है, क्या हो गया, माइनस वन हो गया भाई। यहाँ पे देखिए एल से एन जाने के लिए प्लस टू किया जा रहा है, ठीक है। एन से ओ जाने के लिए प्लस वन किया जा रहा है, तो माइनस वन प्लस टू और प्लस वन किया गया इसमें। अब यहाँ पे इसमें ट्राई करेंगे तो ए से सी तक जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्लस टू, सी से डी तक जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्लस वन, और डी से ई जाने के लिए भी क्या करना पड़ेगा, प्लस वन करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे पहले ऑप्शन में, दूसरे ऑप्शन में, तीसरे ऑप्शन, चौथे ऑप्शन में, पहला दूसरा और चौथे ऑप्शन में क्या किया गया, प्लस टू प्लस वन और प्लस वन। लेकिन ऑप्शन तीन ऐसा ऑप्शन है जिसमें पहले क्या किया गया, एक घटाया गया, उसके बाद दो जोड़ा गया, फिर एक जोड़ा गया, ठीक है। तो ये जो तीसरा ऑप्शन है यही डिफरेंट है सबसे, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, M L N O is hundred percent right answer of this question. अब ट्राई करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है, विषम की पहचान करनी है, ठीक है। ऑप्शन क्या क्या दिया गया है, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, तेरह, ठीक है। अगर ये देखेंगे दो दो के अंतर पे है तो तेरह दो पंद्रह, दो सत्रह, दो उन्नीस, ठीक है। तो ये तो लॉजिक फेल हो जाएगा, स्क्वायर क्यूब का कोई कनेक्शन ही नहीं है। तो सिंपल अगर हम यहाँ पे देखें कि जो ये तेरह, सत्रह और उन्नीस आपका यहाँ पे संख्याएं दी गई हैं, ये क्या है, प्राइम नंबर्स हैं, ठीक है, अभाज्य संख्याएं हैं। लेकिन ये पंद्रह जो है आपका एक भाज्य संख्या है और ये एक विषम संख्या है, ठीक है, ऑड नंबर है और ये जो है भाज्य है। क्यों? क्योंकि इसको हम फैक्टराइज कर सकते हैं तीन और पाँच से, ठीक है। तो इस लॉजिक के अनुसार जो ऑप्शन आपका होने वाला है ये बिल्कुल hundred percent correct answer option one होगा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। ये क्वेश्चन में कह रहा है कि विषम की पहचान करें और ऑप्शन का क्या दिया है कि हाईलाइटर, पेन, कागज़ और मार्कर। चार ऑप्शन दिया गया है कि हाईलाइटर, पेन, मार्कर और कागज़। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो हाईलाइटर है, पेन है, मार्कर है, ये तीनों क्या है, लिखने के काम में आता है, लेखन सामग्री है, कुछ ना कुछ इनसे लिखा ही जाता है। हाईलाइटर से आप कुछ भी लिखा रहता है उसको मार्क करते हैं या फिर हाईलाइट करते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है। पेन क्या है, पेन से लिखने का काम होता है, मार्कर से भी बोर्ड पे लिखने का काम किया जाता है, मार्कर से भी, ठीक है। लेकिन ये कागज़ जो है एक पेपर है और ये जो है कागज़ आपका इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ये जो है डिफरेंट है, बाकी सब लिखने की सामग्री है, केवल थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे डिफरेंट है। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प निम्नलिखित शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाता है, ठीक है। इस विकल्प का जो सार्थक क्रम होगा वो कौन सा इसमें दर्शा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, चाबी आएगा। मान लीजिए आपको किसी रूम में जाना है, सबसे पहले क्या आपको चाहिए, चाबी की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद ताला, ठीक है। फिर नंबर दो दरवाज़ा, उसके बाद चौथा नंबर क्या होगा, कक्ष यानी कि कमरा, ठीक है। तो चाबी, ताला, दरवाज़ा, कमरा, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, one three two four, one three two four किसमें है, ऑप्शन सी में है, यानी कि ऑप्शन थ्री आपका हंड्रेड परसेंट राइट हो जाएगा, one three two four. Next question number nine देखेंगे, six twelve twenty thirty forty two, उसके बाद क्वेश्चन मार्क है। सबसे पहले इन इन सब क्वेश्चन में सबसे पहले आपको ये सीरीज़ लिख लेना होता है, six twelve twenty thirty forty two और क्वेश्चन मार्क। अब देखेंगे कि सबसे पहले एडिशन या सब्सट्रैक्शन ट्राई करते हैं, क्योंकि ये जो है डिफरेंट बहुत ज़्यादा नहीं है, डिफरेंस, ठीक है, अंतर ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पे देखेंगे प्लस छः किया गया है, यहाँ पे देखिए प्लस एट किया गया है, यहाँ पे प्लस टेन और यहाँ पे प्लस ट्वेल्व किया गया है, यानी कि दो दो बढ़ते जा रहा है। तो आगे क्या करना पड़ेगा, प्लस फोर्टीन करना पड़ेगा। और बयालीस में अगर आप फोर्टीन ऐड करेंगे, बयालीस में फोर्टीन ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार दो छः और चार एक पाँच, फिफ्टी सिक्स, ठीक है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड फिफ्टी सिक्स इसका बिल्कुल राइट आंसर होने वाला। क्वेश्चन मार्क की जगह पे कितना आएगा, छप्पन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है। और अभी तक आप लोगों ने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना स्कोर जरूर कमेंट करें कि आप लोगों ने कितना इसमें स्कोर किया, आपसे जो है कितने क्वेश्चन सॉल्व हो पाए। यहाँ पे देखेंगे कि लॉजिक क्या है, इसमें देखना है सबसे पहले बी डी एफ, ठीक है, C F I D H L, उसके बाद क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो अगर यहाँ पे आप देखें तो बी से क्या हो रहा है, सी हो जा रहा है, सी से क्या हो जा रहा है, डी हो जा रहा है, तो डी से क्या होगा, ई हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए डी के बाद एफ आ रहा है, कितना किया जा रहा है, प्लस टू। एफ से क्या आ रहा है, एच आ रहा है, कितना किया जा रहा है, प्लस टू। फिर एच से क्या आएगा, प्लस टू करेंगे तो आई जे, ठीक है, तो यानी कि ई जे। अब ई जे आ गया तो ऐसे भी ऑप्शन आप टू मार सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखेंगे एफ से आई तक जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एफ के बाद जी एच आई यानी प्लस तीन, फिर आई के बाद एल आएगा तो प्लस तीन यहाँ पे भी होगा। इस तरीके से प्लस तीन करेंगे, एल के बाद एम एन ओ, ठीक है, तो ई जे ओ। इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर क्या होने वाला है, ई जे ओ। पहले क्या किया गया, एक का अंतर किया, मतलब एक एक प्लस किया गया, ठीक है। दूसरे वाले में दो दो जोड़ा गया है, तीसरे वाले में तीन तीन जोड़ा गया है, ठीक है। तो plus one plus two plus three, logic क्या है, plus one plus two plus three, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आज की वीडियो में आप लोगों के लिए थे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को क्वेश्चन समझ समझ आए होंगे और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.